हरियाना के हिसार में सतलोक आश्रम के मुक्यार रामपाल के हिसार के जेल नंबर दो में पेशी हुई पेशी के दोरान न्याय धीश अजेपर आशर ने रामपाल वे सरकारी अधिवक्ता को सुना रामपाल के सतलोक आश्रम से जुड़े मुकदमा नमबर 426 वे 427 में सरकारी ज्यूटी में बाधा डालने व्याश्रम में महिलाओं को बंदी बनाने के मामले में आदालत ने फैसला सुनाया जिसमें रामपाल सहितन्यों को इन दोनों मामलों में बरी कर दिया रामपाल की पेशी जेल लंबर एक में वीडियो कॉन्फरेंसे के द्वारा की गई बचापक्ष पर सरकारी वकिल ने अपना पक्ष रखा और दोनों पक्षों को सुनते हुए नयदीश ने रामपाल को बरी कर दिया हिसार कोट में संतराम पालदाशी महराज के दो केस थे जिनमें 456 पटा 14, 427 पटा 14 था इन दोनों केसों में हिसार की माननी अदालत में संतराम पालदाशी महराज और उनके अन्य जो अन्य जो अनुवाई थे जिनको जुटा बंद कर रखा था उन सभी को माननी अदालत ने आज दोनों केसों में बाइज़त बरीकत दिया गया अभी और जो दूसरे केसेस हैं वो पेंडिंग ट्राइल है वो चलने हैं उनमें एविडेंस चल लगी है प्रोसीजर चल रहा है और जैसा जो उसमें आगे होगा हमारा यही पक्ष्था देखिए आप सब को पता है संत्राम पालदाशी के समर्तक फालूर्स उनके शिष्ष ग पूलाते ना खुछ तो वो अपने आप आये थे तो उन्हें बंदक कहां से बना लिया जाएगा संत्राम पालदाशी मारा जो खुद बीमार हैं जिस बात को हिसार के डीसी का जो पैनल डॉक्टर का पैनल था जो चूट किया गया वो जब खुद कह रहे हैं कि संत्राम पाल प्राजित कभी नहीं हो सकता आज उनकी बात पुरी तरह से सिद्ध हुए है वो तो कभीर पंद को माणने वाले रिखती हैं उन्होंने तो साफ तोर पुनका उदेश यही कब कभीर पंद क्या कभीर पंद हिंसा वादी रहा है कभी क्या कभीर के दोह और चोपाई हिंसा प कि इस बहर थे शार्टमी चर्विए C में bus लोगों जो सब भारा सब करता ही वह में द्लाद को Pardon ॐले निज़ रम्री टिया सार्बार सवारा करक़् लाद